Gulbarga Lokayukta SP Umesh BK sir की निगरानी में Sedam Taluka तहसील ऑफिस में जनता दरबार लगाया गया था, जिसके जरिए Sedam Taluka से कई लोगों ने गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में चल रही लूटमार, रिश्वतखोरी और लापरवाही के खिलाफ अपनी शिकायत दर्ज कराई है। जनता दरबार में Lokayukta SP Umesh BK sir ने तमाम Sedam Taluka में मौजूद गवर्नमेंट ऑफिसर्स को भी इन्वाइट किया था और आम जनता के जरिए आई शिकायतों को सुन SP Umesh BK sir ने गवर्नमेंट ऑफिशियल्स को इमीडिएट प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने का आदेश दिया है। इस मौके पर लोगों ने अपनी शिकायतों में कहा, Sedam तालुके की गलियों में गंदगी भरी पड़ी है और कई डिपार्टमेंट में मामूली कामों के लिए भी गरीब आवाम से रिश्वत मांगी जा रही है और Sedam Taluka जय भीम नगर में मौजूद गवर्नमेंट प्राइमरी हाई स्कूल के आसपास गार्बेज और गटर से आ रही गंदी बदबू की वजह से स्कूल जाने वाले बच्चों को हो रही परेशानी पर भी शिकायत की गई है। और एक शख्स ने अपनी शिकायत में कहा, पिछले तीन चार साल से राशन कार्ड के लिए अप्लाई करने के बावजूद अब तक राशन कार्ड नहीं मिला है और बार बार पूछने पर भी इनको फूड डिपार्टमेंट के ऑफिशियल सही रिस्पांस नहीं देते हैं। और एक शिकायत Sedam Taluka में मौजूद वासुदत्ता सीमेंट फैक्ट्री के खिलाफ आई है, जिसमें लोगों ने कहा, लगातार वासुदत्ता सीमेंट फैक्ट्री से आ रही धूल पोल्यूशन की वजह से आवाम को और खासकर छोटे मासूम बच्चों को बहुत सी बीमारियां हो रही हैं और कई लोगों ने इसकी वजह से अपनी जान गंवा दी है। इस मामले में Sedam Taluka की आवाम ने कई बार तहसीलदार और तालुका पंचायत को शिकायत की, पर कोई एक्शन नहीं लिया गया। इन तमाम शिकायतों को सुन SP Umesh BK sir ने सभी गवर्नमेंट ऑफिशियल्स को वार्न कर कहा, लोगों की इन तमाम इश्यूज को जल्द से जल्द सॉल्व करना होगा और ख़ासकर अगर कोई ऑफिसर्स किसी भी काम के लिए रिश्वत लेने की कोशिश भी करेगा तो उसके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। इस मौके पर SP Umesh BK sir के अलावा DYSP Geeta Benal madam, inspector Rajshekhar, tehsildar, deputy tehsildar, assistant commissioner from Sedam और दीगर मुख्तलिफ डिपार्टमेंट के ऑफिशियल्स के अलावा police ऑफिसर्स मल्लीनाथ बसवराज, सिद्धाराम अनिल और पुद्दप्पा और दीगर कई ऑफिसर्स यहाँ मौजूद थे।